हेलो एब्रिवन प्याँ हूँ सोहल और आप देख रहे हैं स्पोर्स लैब तो दोस्तों एक कमाल का स्रीज सुरू हो रहा है पाकिस्तान में जिया दोस्तों यह जो स्रीज होगा वह होगा पाकिस्तान बनाम न्यूजिलेंट के बीच में टीटुएंटी स्रीज है और इसी के बारेगे पुरी वीडियो में इस बदीऊ में पहली जल्डि से जल्डी सब्सक्राइब करें किया हम क्रिकेट से हर एक छोटी बड़ी अफ्डेट लाते रहते हैं तो दोस्तों बात करें जो पकिस्तान और के बिच यह 5020 मुकाब्ला होने वाला है कममाल का होने वाला है क्योंकि बताधे कि के सिंगिर किलारी सामील हूए है पकिस्टान टीम में मुहमभभभय नाम कि हारिस रोंभ बाहर है वही कोई और वजलू नहीं है कि हर बायर को बाहर गया हो इसके अला बता दे कि Sign of Riddhi पर भी सभी का नजर रहेगा कि मुकाबले खिलते हैं या नहीं क्योंकि बता दे कि इससे पहले Sign of Riddhi पकिस्तान के कप्तान थे और सिर्फ एक स्रीज के बाद से उन्हें हटा दिया गया है इसके बाद से फिर से कप्तान बना दिया गया है पकिस्तान टीम के बाबर आजम को वहीं बता दे कि नसीम सा भी फीट हो चुक है यानि कि पकिस्तान टीम का जो गिंतबाजी लाईनाप पे कममाल का है एसे में न्यूजिलेन के टीम थोड़ा कम जोड़ है क्योंकि उनका मुख्य खिलाडी IPL में बेस्ट है एसे में पकिस्तान के टीम 5-0-0-0 जीर सकती है दोस्तों बता दे कि जो 5 T20 को मुकाबला है इनमें से 3 T20 मुकाबला रावल पिंडी में खिला जाएगा इसके दो T20 मुक है इसके बाद जो 2 मुकाबले है 25 अपरेल को और 27 अपरेल को यह मुकाबला लाहर में खिला जाएगा वहीं बात करें टाइमिंग के दो दोस्तों बता दें कि यह साथ बज़ के 30 मिनट पर सभी मुकाबले शुरू होंगे इंडियन टाइम के हिसाब से इसका लाव बात करी यह सभी मुकाबले इंडिया में कहां देख सकते हैं तो दोस्तों पहले तो वह से सोनी लीप पर आता था लेकिन अब सोनी लीप आने वाला नहीं है यह सिरीज सिर्फ फैन कोड़ पर लाइब स्ट्रीमिंग किया जाएगा इस संदार मुकाबले को जहां पर आप इंज्वा कमेंट बॉक्स में कमेंट का जरूर बताया तब तक लिए मिलते हम आपको अगले वीडियो में